दमानी साहब है हमारे साथ। आज से 35-40 साल पहले हार्डली कोई विदेश में जाकर पढ़ाई करता होगा और पढ़ाई करने अगर भेज दिया पेरेंट्स ने तो वो आदमी वापस आता नहीं था। तो कहाँ इतना बड़ा बढ़िया इतनी एडवांस देश छोड़कर वापस भारत आए। लेकिन सर आपने तब क्या ऐसा सोचा कि मैं हिंदुस्तान के मार्केट में अगले 20-30 साल में क्या देख रहा हूँ, इस तरह की रिटेल क्रांति, आ, सरकारी कंपनियों के शेयर जिन्हें कोई टच नहीं करता था, मतलब इनको कौन लेगा, वहां पर आपने इतनी वैल्यू देखी। अपना अनुभव बताएं सर, और खास तौर से आपका अनुभव इसलिए भी जानना चाहता हूँ, आपका तो ऑफिस भी इसी बिल्डिंग में है और अब कई सारे ब्रोकर्स हैं जो धीरे धीरे करके BSE बिल्डिंग से निकल गए, लेकिन आपने इस मंदिर में अपना घर अभी भी बना रखा है।
Yeah. Thank you, Anil ji, and as Navneet ji and Raamdeo said, ये मार्केट का मंदिर तो BSE है। यहाँ से इन्फोसिस, रिलायंस, विप्रो जैसी कंपनियां पैदा हुई है। So that's always a place of great reverence for me out there. But market का मंदिर BSE होगा, मार्केट का आईना तो Zee Business है कि आपने साफ, सुंदर, स्पष्ट, साधारण शब्दों में निवेशकों को समझाया है कि क्या हो रहा है, क्या चीज़ बढ़ रही है, क्या चीज़ घट रही है।
Thank
So on behalf of all the investors, thank you so much for your invaluable contributions to the economy.
thank you thank you thank you.
आपने प्रश्न पूछा था कि मैं 30 साल पहले क्यों आया शेयर बाजार। I give the credit to my father. My father one day told me that उनको इतनी तेजी लग रही है इंडिया में, तो बोलते हैं शेयर लेके तिजोरी फेंक दूंगा, तिजोरी की चाबी फेंक दूंगा मैं, I don't want to sell the shares क्योंकि डबल हो गए, ट्रिपल हो गए, बेच दे। He actually told me that and he encouraged me that you are good, you are happy in America, but the future lies in India, so come to India. So uh, he's now passed away, but I'd like to give my credit to him.
बिल्कुल सर, आपको लगा कि कभी वाकई में हिंदुस्तान में रिटेल की इतनी बड़ी क्रांति आ जाएगी कि एक ज़माना था एफ आई के दम पे ही हम चलते थे, फिर थोड़े बहुत एक दो कोई यूटीआई या एल आई सी बाजार को ड्राइव कर लेता था, लेकिन इतनी बड़ी ताकत हमारी रिटेल बनेंगे?
वो रामदेव जी ने हमको बहुत पहले समझा दिया था।
अच्छा,
We were a trillion dollar economy, he said we were going to become two trillion dollar economy and then a five trillion dollar economy. And my friend Rakesh also used to tell the same thing that when जब इंडियन निवेशक आने लग जाएंगे तो हम लोग भूल जाएंगे फॉरेन निवेशक को। That made sense to me intuitively. India is such a big country, how can you have only 1% equity ownership? It made intuitive sense.
बिल्कुल। रामदेव सर, मतलब ये पिछले चार साल में जो ग्रोथ आई वो तो आ, मतलब कोई सोच नहीं सकता था, लेकिन।